गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं SMILE से प्रभा आज आपको Letter M के बारे में बताऊंगी। बच्चों, Letter M लेटर एल के बाद आता है। अब हम देखेंगे इसको बनाते कैसे हैं। इसको हम इस तरीके से ऐसे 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 ऐसे, ये हो गया Capital M। अब हमें Small m बनाना है, ऐसे ऐसे इस तरीके से। बच्चों, अब हम इसके एग्जाम्पल से इनकी पहचान करते हैं। ये आपको किस चीज़ का चित्र दिखाई दे रहा है? चूहे का। तो चूहे को इंग्लिश में बोलते हैं M फॉर माउस। ये है चंद्रमा का चित्र यानी कि चांद, इसे बोलते हैं M फॉर मून। ये आपको सबको बहुत पसंद आता है ये फल, और अब इन दिनों आ रहा है, आप इसका जूस भी पी रहे हो। इसको हम बोलते हैं M फॉर मैंगो। और बच्चों, इस टाइम कोरोना फैला हुआ है तो उससे बचने के लिए हम घर से बाहर निकलते हैं तो क्या लगाते हैं? मास्क। तो M फॉर मास्क। ये क्या है? एक नक्शा। नक्शे को हम बोलते हैं M फॉर मैप। इसी तरीके से बच्चों, आप लोग दूध या कॉफ़ी जो पीते हो, ये वो मग है, इसको हम बोलते हैं M फॉर मग। और ये तो आप सबको पता ही होगा, जो पेड़ों पर उछल कूद करते हैं, बहुत ज़्यादा शैतानी करते हैं, ये है M फॉर मंकी। तो बच्चों, अब हम इसकी एक बार फिर से रिपीट करेंगे पहचान को। M for mouse, M for moon, M for mango, M for mask, M for map, M for mug, M for monkey. अब आप यहाँ पर Capital M और Small m को बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। और ये किस तरीके से बनाएंगे? ऐसे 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 ऐसे, और ये इस तरीके से, यूं इस तरीके से। अब बच्चों, इसके उदाहरण को आप समझते हुए आप इस वर्कशीट को अपनी कॉपी में करेंगे और मुझे उसकी पिक्चर भेजेंगे। Thank you.